और देखो चिड़िया लोग अभी घर की ओर जा रही है। देखो गाइस ये जो जंगल है ना पूरी तरह बम्बू से घिरी हुई है। ओ यार पूरा काटे ना ये मेरी टोपी में और ये जैकेट में फंस रही है। तो यहाँ पे देख सकते हो इसकी जो कांटे मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरह से एकदम पूरा नुकीली होती है पूरी ही। इसकी जो डाली होती है उसमें लगी हुई रहती है। तो यार ये जो चुपटी है ना यार, इतना ज़्यादा ख़तरनाक होता है ना, ये पूछो मत, हद से ज़्यादा ये ख़तरनाक होता है। सो गाइस इस वजह से यहाँ ना आना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो चलो अब चलते हैं सीधा अपना लोकेशन ढूंढते हैं। यार ये जंगल ना पूरा का पूरा बहुत ही ज़्यादा घना जंगल है, पूरा बांस का ही जंगल है, पूरी चारों तरफ फैली हुई है। अभी तो मैं यहाँ से अभी इंटर कर रहा हूँ, अभी और ही ज़्यादा डीप जंगल में जाने वाला हूँ, तो रियली काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। सो गाइज मैं अभी जंगल की ओर बढ़ ही रहा था कि अचानक से मुझे एक ऐसा चीज़ दिखा ना जिससे यार मेरा मेरे अंदर का कलाकार और भी ज़्यादा जाग गया है या खुश हो गया है। क्योंकि यार मैं यहाँ पे एक चीज़ देख रहा हूँ जो यहाँ के, मुझे लगता है कि यहाँ के जो बच्चे हैं वो लोग यहाँ पे खेलते खेलते बनाए हैं या कुछ ऐसा माइंड में सोचे होंगे या कोई कौन बनाया मेरे को अच्छे से पता नहीं है, पर मैं आपको भी दिखाता हूँ कि यहाँ पे आखिर क्या ऐसा बना हुआ है जो मेरे अंदर के कलाकार को और भी ज़्यादा उत्सुक मतलब कि भड़का दिया है, उसको और निकालने का प्रयास कर रहा है। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ।
सो गाइज आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि कुछ लाइन लाइन से बनी हुई है यार, काफ़ी ज़्यादा लंबे चौड़े एरिया में बना हुआ है। आपको मैं जूम करके दिखाता हूँ, जब आपको लाइन दिख रही होगी अच्छे से। मैं आपको नीचे से दिखाता हूँ जूम करके कि ये पत्थर को जमा करके बनाया हुआ है। ये देखो गाइस, ये दोनों साइड पत्थर को जमा करके बनाया हुआ है और ये काफ़ी ज़्यादा दूर तक बनाया हुआ है। मतलब कि पता नहीं क्या बनाया हुआ है। सो मेरे को काश अगर ड्रोन रहता तो मैं आपको दिखा पाता। देखो यार आपको दिख रहा होगा ये कुछ लगता है कि यार मेरे को समझ ही नहीं, कोई लेटर तो नहीं लिखा हुआ है, कोई चित्र ही बनाया हुआ है। यहाँ पे देखो आपको एक गोला सा दिख रहा होगा आकार, और इधर से मतलब काफ़ी ज़्यादा लंबे दूरी तक बनाया हुआ है यार। आप गेस करो यार कि ये क्या बनाया हुआ है, अगर आपको पता हो या कोई आपके घर के अगल बगल में ऐसे कुछ बच्चे करते हो तो। मेरे को तो ये समझ ही में नहीं आ रहा है क्या बना हुआ है। सो बहुत ही ज़्यादा लंबे दूरी तक इसको बनाया गया है यार। देख रहे हो उधर तक एकदम पूरा बनाया हुआ है ये सब पूरा एरिया में। मेरे को ये समझ ही में नहीं आ रहा यार, पत्थर से बच्चे लोग जितना ज़्यादा मेहनत किए हैं और आखिर क्या बनाया। मैं किसी से पूछने का प्रयास करता हूँ, अगर कोई मिल जाए तो अच्छी बात है। अभी तो कोई बच्चे हैं नहीं इधर। सो गाइस चलो मैं अभी देखता हूँ कि ये क्या बना है, ये क्या बना हुआ। अगर मेरे को पता चल जाता है तो मैं आपको बताऊँगा, वरना आप कमेंट करके बताओ कि आखिर ये क्या बनाया हुआ होगा। तो चलो अब मिलते हैं आगे।
है किसका नेपाल के गया है अंदर घुसा के। सिनेमैटिक ले रहा है रास्ता चलाता है।
हम्म
हम अभी जाएंगे ना उधर।
हम्म।
सो गाइस फाइनली हम आ चुके हैं अपने लोकेशन पे और गाइस जैसा कि मैंने आपको बताया था और आपने थंबनेल में भी देख चुका है कि हम लोग एक बांस वाले जंगल में जाने वाले हैं। और गाइस मैं आज इसी लोकेशन पे आज हम कैंपिंग करने वाले हैं, मैं, मैं और मनीष भाई को आप देख देख ही सकते हो। तो आज हम लोग यहाँ पे कैंपिंग करेंगे और आज कुछ अलग हटके ये जो हमारा खाना बनने वाला है, जो डिनर होने वाला है, वो आज हमारा कुछ अलग हटके होने वाला है। और गाइस मैं आज इसका मैं पेंटिंग बनाऊंगा, लैंडस्केप बनाऊंगा, तो गाइस रियली काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है, क्योंकि यार बांस वाले जंगल में रहने का कुछ अलग ही मज़ा आता है। सो गाइस मनीष भाई अभी कैंप सेट करेंगे, तब तक हम अपना इधर पेंटिंग करने के लिए अपना सेटअप करते हैं और उसके बाद में पेंटिंग करना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि यार ठंड का दिन है और अभी काफ़ी ज़्यादा ठंड यहाँ पे बढ़ चुकी है। तो देख लिया यार अभी धूप है फिर भी मेरे को टोपी पहन के आना पड़ा, क्योंकि आप समझ ही सकते हो अभी कितनी ज़्यादा ठंडी पड़ रही है इधर में। दूसरी बात यह है कि जल्दी से शाम ही ढल जाएगा, सनसेट हो जाएगा, तो इस कारण से हमको जल्दी ही पेंटिंग करना पड़ेगा। तो चलो हम पेंटिंग करते हैं, मनीष भाई उधर कैंप सेट करते हैं और लकड़ियाँ जुटाते हैं, तब तक हम इधर पेंटिंग कंप्लीट करेंगे और फिर साथ में मिल करके हम लोग डिनर बनाएंगे। सो गाइस मेरा इधर ये सेटअप हो चुका है और तब तक मनीष भाई ने ये कैंप भी लगा दिया। तो चलो अब जल्दी से पेंसिल उठा लिया, अब चलो जल्दी से इस लोकेशन का स्केचिंग करते हैं और पेंट करना स्टार्ट करते हैं। सो गाइस मैंने अभी इसको हल्का स्केच कर लिया है, तो चलो अब डायरेक्ट पेंटिंग करना स्टार्ट करते हैं, क्योंकि यार देखो अब सनसेट होने में ज़्यादा टाइम नहीं है, करीब आधे घंटे में लगता है मेरे को सनसेट हो जाएगा। आधा घंटा हो जाएगा ना मनीष?
हाँ जी।
आधा घंटा में सनसेट हो जाएगा। तो चलो अब जल्दी से पेंटिंग करना स्टार्ट करते हैं।
ठंडा का टाइम है ना।
सो गाइस जब जल्दी जल्दी पेंटिंग करना पड़ेगा क्योंकि यार अचानक से देखो सूर्य एकदम ढल चुका है तो अब अगर सूर्य ढल जाएगा तो फिर अब ज़्यादा मज़ा नहीं आएगा पेंटिंग करने में तो इस वजह से जल्दी जल्दी पेंटिंग कर रहे हैं। यार काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है इसको पेंटिंग बनाने में। पर यह कि बहुत फास्ट काम करना पड़ा है क्योंकि छोटे छोटे पत्ते हैं ना इस वजह से। सो गाइज़ फाइनली मेरा भी पेंटिंग है सो इतना कंप्लीट हुआ है। सो गाइज़ अभी का जो मौसम मतलब कि जो यहाँ का वातावरण है वो इतना सदाबहार बन चुका ना यार। आप एक बार चेक करो कितनी मस्त यहाँ पे चिड़िया का आवाज़ आ रही है। यहाँ पे चिड़िया का आवाज़ यार गाइज़ यहाँ पे एक बार चेक करो कितना मस्त चिड़िया का आवाज़ आ रही है, एक बार गौर से सुनना। सो गाइस चारों तरफ़ से यहाँ ना पूरा चिड़िया का आवाज़ आ रहा है, सारी चिड़ियों का आवाज़ सुनने को मिलेगा यार। यहाँ पे कितनी तरह की चिड़िया होंगी आप सोच सकते हो कि कितने अलग अलग प्रकार की चिड़िया होगी। और गाइस यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है क्योंकि देखो हमारा कैंप जो है सो सेट हो चुका है और हाँ हमारा पेंटिंग कंप्लीट हुआ। मनीष भाई अभी आराम कर रहे हैं और मेरा पेंटिंग यार देखो अभी इतना कंप्लीट हुआ है। और देखो चिड़िया लोग अभी घर की ओर जा रही है। सो गाइज़ फाइनली मेरा पेंटिंग है सो कंप्लीट हो चुका है। गाइज़ आप एक बार इसे चेक करो और इधर चेक करो और बताओ कितना हद तक मेरा पेंटिंग है सो सही बना है। और गाइज़ इसको भी चेक करो एक बार। और गाइज़ वीडियो में आप आगे बने रहो, रात को काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो चलो मिलते हैं आप सीधे डिनर पे। बाय।
सो गाइस इतनी सारी चीज़ें हैं आज, इतनी सारी चीज़ का हम लोग पकौड़ी बनाने वाले हैं। आप गिन के देख लो, एक दो तीन चार, मतलब चार प्रकार के हम लोग आज पकौड़ी बनाने वाले हैं और एक मिक्स भी बनाएंगे तो टोटल पाँच हो जाएगा। क्या मनीष भाई आज मिर्ची का पकौड़ी बनाया जाए?
वो तो बनेगा ही।
एक शिमला मिर्च तो है इधर, पर एक मिर्ची का ही पकौड़ी बनाने वाले हैं। अब कटने वाला ये भंटा या बैगन ब्रिंजाल जो भी आप बोलो इसे। यार अभी से मेरे मुंह में पानी आने लगा है। गाइस ये जो शिमला मिर्च है ना अभी ये कट रहा है, तो देखो यार मेरे मुंह में ना अभी से ही पानी आने लगा यार। मैं इसको इतना ज़्यादा पसंद करता हूँ ना, इतना ज़्यादा पसंद करता हूँ ना यार, ना बहुत टेस्टी लगता है मेरे को। तो चलो आज इसका तो आज मनीष भाई को मिलने वाला मिलने से रहा, मैं मनीष भाई को देने वाला नहीं हूँ। नहीं ना खाओगे यार शिमला मिर्च, बोल दो नहीं खाओगे तुम। ओए देखो यार बहुत बदमाशी कर रहा है यार, अभी से ही कच्चे खाने लगा।
तीता है यार।
हाँ तो मिर्च है, तीता ही लगेगा ना यार।
हम्म।
देखो मैं जैसे ही बोला कि मैं जरा सा भी नहीं देने वाला, तो ये सोचा चलो यार कच्चा ही खा लेते हैं।
इससे बनेगा शिमला मिर्च का पकौड़ा, ये तो मजा आने वाला है। मतलब दो लोग हम लोग हैं, लेकिन आइटम्स इतने सारे हो गए हैं ना, वो भी ढेर सारा। शिमला मिर्च चेक करो।
यार देखो पूरी थाली भर गई है यार।
तो ये है अपना बेसन राकेश का, राकेश का नहीं है, ए, क्यों
राकेश का ये ब्रो
होल इसका थोड़ा बड़ा करना पड़ेगा, कोई बात नहीं। देखना बनाने आता है ना तुझे?
भाई माहिर हूँ मैं पकौड़ा बनाने में माहिर हूँ मैं।
और सिर्फ
थोड़ा सा डालो यार, बस बस।
तो ये है अपना पोटैटो, सारा डाल दो ना हो।
आलू डाल दो डाल दो
मिर्चाई
यार।
अभी नहीं डालेंगे,
इस थाली में ना सिर्फ मिर्ची ही है, देख लो कितनी तरह की मिर्चियाँ हैं।
कद्दू भी है।
कद्दू को हटा दो,
अपना कैपेसिटी के हिसाब से पानी ज़्यादा भी नहीं, देख लेता हूँ। स्वाद अनुसार थोड़ा सा गोलकी
स्वाद अनुसार ही डालना भाई, स्वाद से बाहर ना हो जाए।
मिर्ची पहले डाला हुआ है।
हम्म,
इसके बाद यहाँ एक, एक इंटरेस्टिंग कहानी है। हम लोग नमक ये सब कुछ याद ही नहीं था, बस चल दिए थे आग जलाने और बनाने के लिए, लेकिन अचानक से याद आया कि नमक मिर्चा हल्दी सब कुछ डाला जाता है।
स्वाद अनुसार।
मतलब हाँ स्वाद अनुसार है, ऐसा नहीं कि पूरा घर का हल्दी है।
थोड़ा और डालो, बस बस बस। अब देखो यार इसका कलर कुछ अलग निखर, निखर के आया है। ये गया बैगन।
तेल ठंडा हो गया था ना, आग बुझ गया था।
हाँ आग थोड़ा कम हो गई थी यार इस वजह से।
एक प्लेट खत्म भी हो चुका है।
बनाते बनाते खा रहे यार हम लोग। सो गाइस गर्मा गर्म इधर से निकलते जा रहा और हम लोग खाते जा रहे हैं, क्योंकि ना यार ठंडी तो जान ही रहो आप, ठंडी कितनी ज़्यादा है। और पकौड़े खाने का असली मज़ा ना गर्मा गर्म है, जब गर्मा गर्म खाओगे तो ही ज़्यादा मज़ा आएगा, वरना ठंडी होने के बाद यार मज़ा नहीं आता। इस वजह से इधर गर्मा गर्म निकलते जा रहा है, हम लोग सफा चट करते जा रहे हैं इधर थाली से पूरा। सो गाइस जंगल में ना खाना बनाने में ना बहुत ज़्यादा मज़ा आता है यार, पर जब खाना बनाते रहो तो कोई भी ज़रा सा भी डर नहीं लगता, पर, पर जब सो जाते हैं ना तो उसके बाद फिर थोड़ा आवाज़ की वजह से ना डर लगता है। अभी तो खैर इधर ही इतना आवाज़ हो रहा है कि बाहर का आवाज़ सुनाई ही नहीं दे रहा है। थोड़ा आग और अच्छे से लहरे ना तो यार बहुत मज़ा आएगा। गाइस बताओ किसको किसको ऐसे जगह पे आकर के खाना बनाने का मन है, कमेंट करो, और आप भी आ सकते हो हमारे साथ कभी ऐसा लोकेशन पे। तो जिसको आना है कमेंट करो, बताओ। और यार लेकिन घर से परमिशन लेना ज़रूरी है, घर से परमिशन ले लेना, उसके बाद मेरे को मैसेज करो और अगली बार मैं आपको साथ में लेके आऊँगा। सो गाइस अचानक से यार देखो अभी कितने सारे सियार अचानक से भौंकने लगे हैं, आप सुन सकते हो इसे। यार इधर मैं खाना बना रहा हूँ, अचानक से एकदम सियार भौंकने लगे ना तो अजीब सा लगने लगा है, कहीं पास में ना जाए, पास में आएंगे ना यार तो फिर सारा हम लोग को ये सब बर्बाद हो जाएगा।
थाली चेक करा दो कितना सारा खा गया।
ये थाली यार इतना सारा यार देखो इतना सारा खा गए हम लोग। इधर चटनी रखा हुआ हमारा, दो sauce, chilli sauce, tomato sauce. और यार चेक करो यार इसे, क्या मस्त लग रहा है। गाइस अब बारी है हमारी शिमला मिर्च की। ये गया कढ़ाई में, दो दो करके डालते हैं यार। ये गया कढ़ाई में।
गाइस यार क्या नज़ारे आ रहे हैं। सो गाइस अभी इतना ज़्यादा मज़ा आ रहा है ना यार, पूछो मत। खैर मैं इसके निकलने की वेट कर रहा हूँ कि कब निकले और कब मेरे मुंह में जाए। मनीष भाई तुम ना टोमेटो सॉस इसमें निकाल के रखो यार, क्योंकि ये निकलेगा मेरे को बर्दाश्त जरा सा भी नहीं होने वाला।
देख नहीं, तेरा हाथ लगा हुआ है।
और है अब आएगी असली मज़ा। चेक करो गाइस इसे एक बार। सो गाइस फाइनली अब पूरा पैकिंग करके tent के अंदर आ चुके हैं, क्यों-, क्योंकि यार बाहर में ना बहुत ज़्यादा ठंडी लग रही थी, तो सोचे चलो यार अब tent के अंदर खाया जाए। सो गाइस ये रहा बैगन का पकौड़ा, और ये कद्दू का पकौड़ा, और ये रहा हमारा प्यारा शिमला मिर्च का पकौड़ा। और भाई आलू वाले ना उसमें ही ख़त्म कर लिए यार, भूख तो लगी थी और गर्मा गर्म निकल रहा था ना यार, तो सोचे चलो यार खाते जाते हैं खाते जाते हैं, और पूरी ख़त्म कर दिया हमने। तो चलो अब इतना सारा बचा हुआ इधर रहा टोमेटो सॉस, इधर चिल्ली सॉस, तो चलो अब खाते हैं। हाय यम्मी, थोड़ा सा ठंडा हो गया ना तो बहुत मज़ा आता।
हाँ तो इसलिए तो उतना सारा खत्म इतना ही था, बहुत सारा था।
हम्म। यार गाइस ये पूरा इसका थाली का डबल था, आधा हमने खा लिया और आधा भी खा रहे हैं। अब इतना मतलब कि बहुत मज़ा आ रहा है यार, इसलिए इतना सारा सब खा ले रहे हैं, वरना यार घर पे बनता तो इतना सारा तो मिलता भी नहीं और दूसरी बात खा भी नहीं पाते।
कैसा लग रहा है?
बहुत मस्त, गजब का आनंद आ रहा है यार यहाँ पे। पर अभी पूरा ये आ-,
अंदर
कुत्ता भौंकने का आवाज़ आ रहा था, जैसे चुप होते तैसे ही बंद हो जाता है ना यार। अभी तो खा रहे हैं, पता नहीं सुबह क्या होने वाला है। ये तो बहुत आनंद से खा रहे हैं यार, पता नहीं सुबह क्या होगा।
अरे कहना क्या चाहते हो?
स्पाइसी कम है।
अच्छा अब सच्ची से बताओ, अभी आलू को छोड़ के तीनों में से कौन अच्छा लग रहा है तुमको खाने में?
हाँ कद्दू।
कद्दू।
हाँ
भाई मेरा तो वही है,
एक तो आलू वाला बचल है क्या हो? अभी तुमको एकदम डर लगने लगे तो तुम सबसे पहले क्या करेगा?
डर लगा तो
हाँ
भाई उस सिचुएशन के अनुसार होता है, कैसा डर लग रहा है।
हम पता क्या करेंगे, जैसे अगर जैसे खर खुर बाहर से ज़्यादा आवाज़ आने लगे, कंबल लेंगे घुस रहेंगे आराम से, मतलब कुछ हो बाहर हो, बाहर निकलेंगे नहीं टेंट से पहले बात।
हाँ। हम्म। हम्म, क्योंकि ये तो पता है बड़ा जानवर तो आने वाला नहीं है।
हाँ आराम से एकदम
पता नहीं यार सबके ये सबके कैंप में तेंदुए कहाँ से आ जाते हैं यार, बाघ ये सब कहाँ से आ जाता है, हमको समझ ही नहीं आता।
कैंप में
भाई बाघ तो होने भी चाहिए, जितना चिड़ियाघर में नहीं है ना उतना पता नहीं कहाँ से ले आते हैं वो लोग अपने कैंपिंग में।
कैंपिंग में आते हैं,
लगता है बांध के ले आते हैं पालतू जानवर जैसा, समझ में नहीं आता। हम तो मना रहे यार कोई आ जाए भाई, बाघ आ जाए हम देख लेंगे, कभी नहीं देखे हम बाघ सामने से जू के अलावा।
लेकिन फिर वो लास्ट तो
वो लास्ट कैंप पे रहेगा लेकिन चलेगा,
लास्ट ही बार देखेगा।
लास्ट ही बार देखें, फर्स्ट एंड लास्ट।
आलू वाला और बना सकते थे
गाय ये समझ गया है कि सुबह पेट खराब होने वाला है, इसलिए ये अभी से ही बचने का प्रयास कर रहा है, लेकिन हम तो बचने बचने देने वाले तो है नहीं। हम तो डूबेंगे सनम, तुझे भी लेके साथ में डूबेंगे, क्योंकि हम लोग दोनों साथ के साथ ही है ना, तो जाएंगे तो दोनों साथ में ही जाएंगे, अकेले तो छोड़ने वाले नहीं हैं। इसलिए चलो आप जल्दी से खाओ।
भाई। कद्दू वाला ख़त्म कर लिया, बैगन तेरा फेवरेट वो भी है तो खा।
हाँ हम्म बैगन तो खाएगा। सो गाइस अब हम लोग डिनर कर लिए हैं और मनीष भाई देखो यार सो गया है, तो हम लोग भी सोने जा रहे हैं। यार अभी कैंप फायर करने जा रहे थे पर ना मतलब कि देखे कि आग ज़रा सा भी नहीं बचा हुआ है, तो फिर आग जलाने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होता, तो सोचे चलो यार अब सीधा ही सोते हैं, अब मिलते हैं सीधा सुबह। तो बाय, गुड नाइट।